नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Tata Ultra T dot eighteen truck के बारे में। Ultra T dot eighteen eleven point five ton segment में आने वाला एक नया ट्रक है। सबसे पहले जानते हैं इस ट्रक के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस ट्रक को पावर देता है Tata Motors का 5 लीटर डीजल इंजन। ये इंजन 180 एचपी की पावर जनरेट करता है 700 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। अल्ट्रा टी डॉट एटीन का फ्रंट डिज़ाइन बहुत ही मॉडर्न बनाया गया है। फ्रंट साइड में है Tata Motors का लोगो, टी डॉट एटीन की बैजिंग। इस ट्रक में आपको दो कलर ऑप्शंस मिलते हैं, व्हाइट और गोल्डन ब्राउन। अल्ट्रा सीरीज में ड्यूअल चेम्बर हेलोजन हेडलैम्प्स दिए जाते हैं और इंडिकेटर्स की पोजीशन अपर साइड में होती है। इस ट्रक में स्लीपर कैबिन मिलता है, जिसके बारे में आप आगे वीडियो में जानेंगे। ये है इस ट्रक का थ्री पीस बम्पर, जिसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि अगर कोई साइड डैमेज होती है तो आपको पूरा बम्पर चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस जो साइड डैमेज हुई है आप उसे चेंज कर सकते हैं। और बम्पर के नीचे हेवी गार्ड भी दिया है, जिसे front under run protection system भी कहा जाता है। इस ट्रक के टायर साइज की बात कर ले तो इस ट्रक में two ninety five slash R twenty यानी कि 20 इंच के टायर्स दिए गए हैं। अपर साइड में है साइड इंडिकेटर और साथ ही साथ फ्रंट एंड रियर एक्सल पर लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिया गया है, जो इसे खराब से खराब सड़कों पर चलने के काबिल बनाता है। कैबिन के पीछे एयर इंटेक और एयर फिल्टर असेंबली माउंट की गई है। ये एक बी एस सिक्स ट्रक है, जिसकी वजह से इसमें एड ब्लू यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड की ज़रूरत होती है। इस ट्रक में 26 लीटर का एड ब्लू टैंक दिया गया है और इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इस ट्रक में 250 लीटर्स का डीजल टैंक दिया गया है। इस ट्रक में side under run protection system यानी साइड गार्ड भी मौजूद है। अब जानते हैं इसके लोड बॉडी के बारे में। इस ट्रक में आपको तीन लोड बॉडी ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें 20 फीट, 22 फीट और 24 फीट शामिल है, जो आप अपने एप्लीकेशन के हिसाब से चूज कर सकते हैं। आपके सामने अभी 20 फीट वेरिएंट मौजूद है। ट्रक का रियर लुक इस प्रकार दिखता है। रियर साइड में हेलोजन टेल लैंप्स दिए गए हैं, जिसमें ब्रेक लैंप, इंडिकेटर लैंप और रिवर्स लैंप शामिल है। और ट्रक को रिवर्स करते समय ड्राइवर को आसानी हो, इसके लिए इस ट्रक में रियर पार्किंग सेंसर्स भी Tata Motors देती है और रियर सेफ्टी को बढ़ाने के लिए रियर गार्ड भी इसमें मौजूद है। इस ट्रक का spare wheel location rear most left side में है और जिसे एक्सेस करना भी काफ़ी आसान है। यहाँ पर है स्टॉपर्स, जिसे आप गाड़ी को पार्किंग कंडीशंस में होल्ड करने के लिए कर सकते हैं।
ट्रक के अंडर लोड बॉडी में एंटी रस्ट पेंट किया गया है, जिसकी वजह से रस्टिंग की समस्या नहीं होती है। यहाँ पर है 24 volt battery setup, pneumatic pressure tank और pneumatic braking distribution system. Cabin की रियर साइड में कूलेंट टैंक और कैबिन लिफ्टिंग मैकेनिज्म दिया है। कैबिन लिफ्टिंग मैकेनिज्म की मदद से आप मेंटेनेंस करते समय कैबिन को टिल्ट कर सकते हैं। ट्रक के फ्रंट एंड रियर एक्सल पर ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं और ट्रक के डोर्स पर अल्ट्रा की बैजिंग भी दी गई है। दोस्तों, एक्सटीरियर्स तो आपने देख लिए, अब देखते हैं इसके शानदार इंटीरियर्स को। इस ट्रक में आपको कार जैसा इंटीरियर मिलता है। कैबिन स्पेस भी इस ट्रक की अच्छी है। ट्रक में analogue plus digital instrument cluster मिलता है, जिसमें RPM meter, oil temperature, speedometer और फ्यूल लेवल के लिए गेजेस दिए गए हैं और सेंट्रल साइड में एमआईडी यानी कि मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले भी दिया गया है, जिसमें odometer, trip meter, average fuel efficiency, mode, gear position indicator, clock, battery voltage, air pressure, DF level और वार्निंग सिंबल्स दिख जाते हैं। स्टीयरिंग के लेफ्ट हैंड साइड में क्रूज कंट्रोल और वाइपर के कंट्रोल दिए गए हैं और स्टीयरिंग के राइट हैंड साइड में अपर, डिपर और टर्न इंडिकेटर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। इस ट्रक में सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। डैशबोर्ड पर फोर ब्लोअर वेंट्स दिए गए हैं और इस ट्रक में एच वी ए सी ऑप्शन भी Tata Motors ऑफर करती है। ब्लोअर स्पीड को आप इस नॉब की मदद से एडजस्ट कर सकते हैं। सेंट्रल साइड में म्यूजिक सिस्टम दिया गया है और यहाँ पर है इस ट्रक का पार्किंग ब्रेक। इस ट्रक के डैशबोर्ड कंट्रोल्स की बात करते हैं। ये है लाइट मोड स्विच, जिसे आप अंडरलोड कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं। ये है रीजनरेशन ऑन स्विच, इसकी मदद से आप रीजनरेशन प्रोसेस को ऑन कर सकते हैं। इसकी बगल में है हेवी मोड स्विच, इसे आप लोडिंग कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर है एबीएस स्विच, ये है रीजनरेशन ऑफ स्विच, जिसकी मदद से आप रीजनरेशन प्रोसेस को ऑफ कर सकते हैं। और ये है एग्जॉस्ट ब्रेक स्विच, इसके ऊपर है हजार्ड लैम्प स्विच और इमरजेंसी बटन। सफ़र के दौरान फ़ोन्स को चार्ज करने के लिए यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और 12 वोल्ट का एडिशनल पोर्ट दिया गया है। अपर साइड में कुछ स्टोरेज स्पेसेस आपको मिल जाती है, जिसमें ड्राइवर भाई अपना सामान वगैरह रख सकते हैं। ट्रक के कैबिन में एलईडी डोम लाइट्स और इंडिविजुअल रीडिंग लाइट्स मिल जाते हैं, जिसकी वजह से रात के समय में कैबिन में रोशनी की समस्या नहीं होती है। इंटीरियर्स में भी Tata Motors का एलिमेंट काफ़ी अच्छा लगता है। इस ट्रक के कैबिन में तीन लोग आराम से सफ़र कर सकते हैं। रियर साइड में है स्लीपर बर्थ, जिसमें ड्राइवर भाई आराम कर सकते हैं। फ्रंट ग्लास के अपर साइड में है प्रॉक्सिमिटी मिरर, जिसकी मदद से फ्रंट साइड में अगर कोई चीज़ होती है तो आप बड़ी आसानी से उसे देख सकते हैं।
इस ट्रक में सिक्स वे एडजस्टेबल सीट मिलता है, जिस पर हर साइज और हर हाइट का ड्राइवर कंफर्टेबली बैठ सकता है। और इस ट्रक की स्टीयरिंग भी एडजस्टेबल है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। डोर्स पर भी सेफ्टी लाइट्स दिए गए हैं। ये फीचर रात में काफ़ी अच्छा काम करता है। पीछे से आने वाली गाड़ियों को ये अलर्ट करता है कि ट्रक का डोर खुला है। चलिए अब इसके इंजन साउंड को सुनते हैं। दोस्तों, अब जानते हैं इस ट्रक के कीमत के बारे में। इस ट्रक की एक शोरूम कीमत 30 लाख रुपए से शुरू होती है और कैबिन विद चेसिस वेरिएंट की कीमत 28 लाख रुपए से शुरू होती है। और दोस्तों, इस ट्रक के माइलेज की बात करें तो ये ट्रक 6 किलोमीटर प्रति लीटर यानी कि 6 के एम पी एल का माइलेज देने के लिए सक्षम है। माइलेज बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि रोड कंडीशंस और ड्राइविंग बिहेवियर। तो इन फैक्टर्स की वजह से गाड़ी के माइलेज में थोड़ा सा फ़र्क आपको आ सकता है। तो दोस्तों, किस लगी आपको Tata Ultra T.18 truck? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आप इस ट्रक के बारे में और जानकारी जानना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी Tata Motors के डीलरशिप से संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहीं पर रुकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।